Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की इस video में आपको बंद कलियों वाला gown ki cutting and Stitching करना बताऊंगी। इस गाउन को बनाने के लिए मैंने चार मीटर फैब्रिक का यूज किया है और यह फैब्रिक कॉटन का है। इसकी विड्थ है चौवालीस इंच पर। गाउन को हम हैवी बनाएंगे, इसके लिए मैंने यहाँ पर चार मीटर फैब्रिक लिया है। इस तरह से हमें अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग kurti की cutting कर लेनी है। अगर आप kurti cutting वाले video देखना चाहते हैं तो काफ़ी video मैंने अपने चैनल पे पोस्ट की है, आप वहाँ पर जाकर kurti की cutting की video देख सकते हैं। अभी हम बैक नेक की cutting करेंगे। आप चाहें तो बैक नेक की cutting तीन इंच पे भी रख सकते हैं, लेकिन गाउन में डीप नेक अच्छा लुक देता है। यहाँ पर जो बैक नेक की डीप रखी है मैंने वो आठ इंच पे रखी है और विड्थ हम तीन इंच पे रखेंगे। और यहाँ पर एक बॉक्स बना देना है और यहाँ पर हम गोलाई में शेप दे देंगे। अभी शेप के अकॉर्डिंग हमें cutting कर लेनी है। इस तरह से बैक नेक को हम कट कर लेंगे। अभी हम बाजू की cutting करेंगे। तो सबसे पहले हमें कपड़े को फोर फोल्ड करना है। बाजू की जो लेंथ रखी है मैंने चौबीस इंच पर रखी है, एक इंच ज़्यादा रख लेंगे। cutting करने के बाद sitiching करेंगे। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट को तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर गोल पट्टियाँ कट की है। पट्टियों की राइट साइड हमें नीचे की तरफ रखनी है। इस तरह दोनों की राइट साइड नीचे की तरफ रखते हुए नेक पर हमें सिलाई लगा देनी है दोनों पार्टों में। पट्टी को हमें रॉन्ग साइड की तरफ फोल्ड करना है और पूरे में ही सिलाई लगा देनी है। अभी हम शोल्डर को अटैच करेंगे। दोनों की राइट साइड हमें नीचे की तरफ रखनी है इस तरह और शोल्डर पर सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हमें शोल्डर पर सिलाई लगानी है। पट्टी पर हम हैंड स्टिच कर लेंगे। अभी हम बाजू को अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें सीधी साइड की तरफ रखना है और बाजू को भी इसके ऊपर सीधी साइड की तरफ ही रखेंगे इस तरह और सिलाई लगा देनी है। बाजू के बॉटम को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करना है और सिलाई लगा देनी है। इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को स्टिच करेंगे।
इस तरह से हमें बाजू को भी स्टिच कर लेना है और बॉटम को भी हम रेडी कर लेंगे। अभी हम बाजू के बॉटम पर लेस को अटैच करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गोटा पत्ती वाली लेस ली है। बॉटम पर लेस को रख देंगे और सिलाई लगा देंगे दोनों बाजुओं में। लेस को अटैच करने के बाद अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम टॉप पार्ट में फिटिंग में सिलाई लगाएंगे। तो जो भी आपके टॉप पार्ट की लेंथ हो उसको हमें हाफ करना है इस तरह, और हाफ करने के बाद एक सेंटर में मार्क लगा देना है। इस मार्क से हमें अपने फिटिंग का मार्क लगाना है। तो जो भी आपका फिटिंग का मेजरमेंट हो उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर मार्क लगाना है। यहाँ पर जो चेस्ट की लंबाई है वो छत्तीस इंच पर है, तो एक साइड मार्क हमारा अठारह इंच पर आएगा। तो इस सेंटर से हमें दोनों साइड नौ नौ इंच पर मार्क लगा देना है। अभी बाजू का आपका जो भी मेजरमेंट हो उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर मार्क लगाना है और मार्क के ऊपर दोनों साइड हमें अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग फिटिंग में सिलाई लगा देनी है। इस तरह से अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग टॉप पार्ट में हम फिटिंग में सिलाई लगा देंगे। टॉप पार्ट को रेडी करने के बाद कलियों की cutting करेंगे। तो जितना भी कपड़ा बचता है हमारे पास उसको हमें चार भागों में रख लेना है इस तरह। जहाँ से कपड़े का पहना है वहाँ से कपड़े को हम चार भागों में रख लेंगे। अभी हम फैब्रिक को आठ भागों में रखेंगे इस तरह। यहाँ पर जो कलियाँ कट करनी है हमें वो सोलह करनी है, तो कपड़े को भी हमें सोलह भागों में ही रखना होगा। अभी हमारा फैब्रिक आठ भागों में है, इसको हम फिर से फोल्ड करेंगे। फिर से फोल्ड करने के बाद यह फैब्रिक सोलह भागों में हो जाएगा। आप चाहें तो फैब्रिक को अकाउंट भी कर सकते हैं इस तरह। अभी हमारा जो फैब्रिक है वो सोलह भागों में है। अभी हम कलियों की लेंथ रखेंगे। यहाँ पर जो कलियों की लेंथ रखी है मैंने वो उनचालीस इंच पर रखी है। एक इंच हमें यहाँ पर ज़्यादा रख लेनी है सिलाई मार्जिन के लिए। तो जो भी आपकी लेंथ हो उसमें हमें एक इंच प्लस कर देना है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। चालीस इंच पर हमें यहाँ पर मार्क लगा देना है और एक्स्ट्रा कपड़े की हमें cutting कर लेनी है।
इस तरह से चालीस इंच पर हम कली की cutting कर लेंगे। अभी हम बंद कली का मार्क लगाएंगे। तो जो भी आपकी लेंथ हो उसको हमें हाफ करना है और हाफ करने के बाद उसमें हमें तीन इंच माइनस कर देना है। यहाँ पर जो कली की लेंथ है वो चालीस इंच पर है। चालीस इंच को हम हाफ करेंगे तो बीस इंच आएगा और बीस में हमें तीन इंच माइनस कर देना है। तो यहाँ पर जो मार्क लगाया है मैंने वो सत्रह इंच पे लगाया है। ये मार्क आप किसी भी साइज़ का लगा सकते हैं। सबसे पहले हमें लेंथ को हाफ करना है और उसमें तीन इंच माइनस कर देना है। तो इस तरह से बंद कली का मार्क हमें लगा लेना है। अभी हम वेस्ट का मार्क लगाएंगे। तो जो भी हमारी फैब्रिक की विड्थ है उसको हमें हाफ करना है इस तरह और सेंटर पर एक मार्क लगा देना है। इस मार्क से हमें वेस्ट का मार्क लगाना है। तो यहाँ पर जो वेस्ट की लंबाई है वो चौंतीस इंच पर है। चौंतीस को हमें सोलह से डिवाइड करना है क्योंकि हमारा जो ये फैब्रिक है अभी सोलह भागों में है। तो चौंतीस को हम सोलह से डिवाइड करेंगे तो सवा दो इंच आएगा और सवा दो में हमें पौना इंच एक्स्ट्रा मार्क लगाना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर जो टोटल मार्क निकल कर आया है वो तीन इंच पर आया है। तो जो भी आपकी वेस्ट की लेंथ हो उसको हमें सोलह से डिवाइड करना है और उसमें हमें आधे से एक इंच एक्स्ट्रा ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो इस सेंटर से हमें डेढ़ इंच इस साइड और डेढ़ इंच उस साइड मार्क लगा देना है। यहाँ पर टोटल मार्क मैंने तीन इंच पे लगाया है। अभी हमें इंची टेप को तिरछा रखना है इस तरह और हमने जो सत्रह इंच पर मार्क लगाया था वहाँ पे एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। दोनों साइड हमें ये मार्क लगाना है और जिस तरह से हमने मार्क लगाया है उसी के अकॉर्डिंग हम cutting कर लेंगे। इस तरह से हमें अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कलियों की cutting कर लेनी है। यहाँ पर हमारी सोलह कलियाँ बनकर रेडी हुई है। अभी हम इनको ओपन करेंगे इस तरह। तो यहाँ पर जो कलियाँ कट हुई है हमारी वो सोलह हुई है बैक और फ्रंट दोनों पार्टों के लिए। कलियों की cutting करने के बाद sitiching करेंगे। तो एक कली के ऊपर दूसरी कली को हमें इस तरह रख देंगे। दोनों की जो राइट साइड है वो हमें अंदर की तरफ रखनी है इस तरह और सिलाई लगा देनी है। कलियाँ हम किस तरह से अटैच करेंगे वो मैं आपको सिलाई मशीन पर बताऊंगी। दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रखनी है, सिलाई लगा देनी है। यह सिलाई हमें दो से तीन पॉइंट की दूरी पर ही लगानी है। जहाँ तक हमने कलियों को कट किया था उससे दो पॉइंट की दूरी पर सिलाई को हमें बाहर निकाल देना है इस तरह।
इस तरह से कली को अटैच कर लेना है। अभी इसी के अकॉर्डिंग दूसरी कली को इसके ऊपर रखेंगे। दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रखनी है और जहाँ तक हमने कली को कट किया है वहाँ तक हमें सिलाई लगा देनी है। इस तरह हमें दो पॉइंट की दूरी पर नीचे से सिलाई को बाहर निकालना है। तो अभी इसी के अकॉर्डिंग हम बाकी बची हुई कलियों को एक दूसरे के ऊपर रखते जाएंगे और सभी कलियों को हमें अटैच कर लेना है। तो इस तरह से सभी कलियों को हमें अटैच कर लेना है। अभी दोनों कॉर्नरों को हम पकड़ेंगे। इस तरह से हमें दोनों कॉर्नरों को मिला देना है और बॉटम में हमें फिटिंग में सिलाई लगानी है। तो जो भी आपका वेस्ट का मेजरमेंट हो, टॉप पार्ट में जो भी आपका वेस्ट का मेजरमेंट हो, उसी मेजरमेंट के अनुसार हमें बॉटम में सिलाई लगानी है। तो kurti को इसके बराबर में हम रख देंगे और इसके बराबर में हमें मार्जिन लगा देना है और मार्जिन के ऊपर सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हमें अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग बॉटम के वेस्ट में भी सिलाई लगा देनी है। उसके बाद बॉटम और टॉप पार्ट को एक दूसरे से अटैच करेंगे। बॉटम पार्ट के अंदर टॉप पार्ट को डालेंगे और वेस्ट वाली सिलाई हमें दोनों की एक दूसरे से मिला देनी है। इस तरह दोनों की जो राइट साइड है वो हमें अंदर की तरफ रखनी है और रखते हुए पूरी गुलाई में ही हमें सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हमें बॉटम और टॉप पार्ट को स्टिच कर लेना है। बॉटम पार्ट के लिए हमने जो मार्जिन छोड़ा था पर फोल्ड करते हुए पूरे में ही सिलाई लगा देनी है। बॉटम पर मैंने गोटा पत्ती लेस का यूज किया है। लेस का यूज करने के बाद इसका लुक और भी अच्छा आया है। बैक नेक के लिए फैब्रिक लटकन का यूज करेंगे। अगर आप फैब्रिक लटकन वाली video देखना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगी।